वेरी वेरी गुड इवनिंग तू आल अफ यू तो जैसा कि लास्ट क्लास में हमने नेट फेक्टर इंकम फ्रॉम एबरोड के बारे में डिटेल डिसकुस्टन के थे और आपको एन फाइए का एक फार्मूला भी समझ में आया था कि एन फाइए इक्वल्स टू फेक्टर इं इसमें कुछ टेक्निकल वर्ड थे प्रॉम और टू इनके अपने एक साइन थे पॉजिटिव और नेगिटिव इस पर भी लास्ट क्लास में हमने अच्छे से डिसकुस्टन कर लिया है उस क्लास इसको प्लीज अच्छे से आप देखें तभी आप नुमेरिकल को अच्छे स इसे हैंडल कर पाएंगे आज एक नया दिन और शुरुवात करते आज एक नए टॉपिक के साथ में नेशनल इंकम में ही अज का जो मैं टॉपिक डिसकुस्स करने जा रहा हूं आपके साथ में यह टॉपिक है आज का मैं आपको डैप्रिशेश्यं डैप के बारे में बाते करना चाहूं आज आज बहुत डिटेल डिसक्रस्टन करेंगे डैप और उसके बाद कुछ फॉर्मला कैसे बनाते हैं तो मैं डैप की बारे बात करूँ आज अब फिरिशेशन क्या होता है तो दो चीजे होती है अगर आप देखें एक होता है ग्रॉस ठीक है जी और एक होता ह है नेट यह दो वर्ड होते हैं ग्रॉस और नेट क्लिर है ग्रॉस का मतलब तो आप समझते ही है इसको हम बोलते हिंदी में सकल और नेट का मतलब होता है सुध दो सब्दें ग्रॉस और नेट अब आपको मन में समझना होगा इस पहले बात को कि ग्रॉस क्या है नेट क्या ह है और देप क्या है मैं आज से इसको दो साल पहले जब लिया था तो यह 20.000 रुपे का थाव को भी सजार रुपे का तो आप मुझे पूछते हैं कि सर आप का यह फोन कितने कह है तो मैंने आप से बोल दिया कि ट्विन्टी थाउजंड रुपीस का है यह बात समझें खिलिए तो यह जो ने आपको बताया यह क्या है यह जो है मैं भी आपको बताया इसी में लायता इसी मेरा जो है ग्रॉस है लेकिन आपको मैं 20,000 रुपए में आफर करूंगा कि मेरा फॉन 20,000 रुपर मैं 12,000 रुपे दूँगा समझेगा क्लियर है तो कहता है जी 12,000 रुपे दूँगा 12,000 रुपे आज की पेकनिकली रेडी है तो मेरे जो प्राइस थी आज जो पेकनिकली रेडी है 12,000 रुपे इसमें कितना डिडेक्ट हो गया इसमें कितना डिडेक्ट हो गया घा कितनी रुपे मैं जो है आप देख पा रहे हैं कि यह 8,000 रुपे रुपी सो गई है तो प्यारे बच्चे जो तूट-फूट के कारण पुराना होने के वज़े से गिवारी इसावत मैं जो प्रावट मीं गिरावट आती है इसी को हम बोल कर रहां कि यार प्राना होने को विए से 8000 पर कीमत तो इसकी अब कम हो गई मैं डेप्रिशेशन की बात कर रहा हूं और इस समय मैं जो है दे दूंगा आपको यह जो इसकी वैलू बची है वह बारा जार बची हुए यह इसकी नेट वैलू है तो आप अच्छे से पहले समझ क्या होता है नेट क्या होता है और डेप क्या होता है सब नोडिफिकेशन के ही अब क्लास क्यों चालो हो जाती है पहले से यह बारा प्लीज चेक किजिएगा क्लासिस का शुडूल जो है पहले से ही लगा हुआ था हांजी है चले जे आप मेरे बास समझें निसमझें तो अब आपको यहां से एक बात और अच्छे से समझ लेनी है अपने जहन में इस बात को आपको बिठा लेना है क्लियर है क्या चीज बिठा लेना है आपको यहाँ पर कि आपका जो है बेटा ग्रॉस के अंदर ओलडरी डैप्रिशेशन इंक्लूडीड होता है और नेट के अंदर डैप्रिशेशन नहीं होता है मेरे बात समझे या नहीं समझे ग्रॉस में डैप्रिशेशन ओलडी इंक्लूड बीस जार पर मिला मुलू करके और नेट के अंदर डेप्रिशेशन नहीं होता है तो आपको एक बात समझ लेनी है क्या सिंपल सा फार्मूला आपको समझना है यहीं से आपको फिर फार्मूला भ्यादी ना करो तो ज्यादा बैतर है चैहें तो मैं आप से सिदो लिता हो साधर्न से बात करता हो गर्स फिर कい ना ग्रॉसमें डेप अंग्लूड होता है या डाप होता है मैं सीदह लिए Dec .. खिक है जी के और इस बात को बिलिए ताम यहां पर की नेट में डैप नहीं होता है क्लियरे जी छोड़ी बाते हैं फर्मला बनाने में काम आएंगे अगर मैं अब देखूं यहाँ पर कि एक चीज देखेगा यह क्या है ग्रॉस ग्रॉस मेंसे जैसी मैं डैप माइनिस कर दूँगा तो रिजल्ट क्या आएगा रिजल्ट आएगा यहाँ पर नेट क्लियरे जी दूसरी बात में कर दूँ कि आपका नेट है इसमें डैप नहीं होता ना जैसी इसको आप डैप दे दो तो यह क्या बन जाएगा आपका यह आपका ग्रॉस बन जाएगा पर बात समझें या नहीं आई या नहीं आई तो इतनी सी बात द्यान लिजेगा पॉइंट नमबर वन पॉइंट नमबर टू आपका दिमाग वहाँ पर अपने हाँ काम करेगा ठीक है आगे बढ़े अब मैं बात करूँगा यहाँ पर निट की नेट इंडिरेक्ट टेक्स की में बात करने जारा हूँ अब आपसे अ देखिएगा बात करते हैं अब हम एन इट इनडिरेक्ट टेक्स की टॉपिक है मेरा नेट indirect टेक्स जिसको शॉर्ट में हम क्या बोलेंगे जिसको शॉर्ट में हम बोलेंगे NIT Net Indirect Tax इसको आप समझेगा बच्चे देखिएगा इस चीज़ को जड़र पहले समझने कि आप यहाँ पर कोशिश करें इस पर हम NIT पर आओ अब निट से पहले हम एक काम करते हैं कि आपका फेक्टर कोस्ट and market price के बारे में समझते हैं कि बेसिकली फेक्टर कोस्ट क्या होता है market price क्या होता है प्रेजिक, प्रेजिक, बदाईता हूं, उसकी अब आप भू कर लीजिए, दिखिएगा, अब क्या होता है, कि कोई भी गुड़्स और शेटेक्स का कि अपड़ारेशन होता है, तो गवर्बर्मेंट क्या करती है, उसको पर टेक्स लगाती है, बताए लगाती है या नहीं लगाती है तो government उसके उपर क्या लगाएगी government उसके उपर जो है tax apply करेगी कैसे ज़रा इस चीज को ज़रा समझने कोशिश कीजिए मालो मैं एक चीज का प्लक्षन कर रहा हूँ कोई एक चीज है जिसको मैं produce कर रहा हूँ x है अब इसके उपर लक्षन में क्या क्या चीज लगेगी इसके उपर लक्षन में मुझे सबसे पहले क्या देना पड़ेगा एक labor देना पड़ेगा जब मैं labor दूँगा तो और मुझे मुझे क्यों करने के लिए और क्या देना पड़ेगा मुझे लाइंड देना पड़ेगा इस चीज को पड़ियूस करने के लिए मुझे क्या लगाना पड़ेगा मुझे क्या लगाना पड़ेगा को एस स्टियश्ग के लिए मुझे और क्या देना पड़ेगा मुझे एक इंट्रप्र ट्रe को पता है लेंढ क्या है आपको पता है क्या आने को पता है वह एक्ति वह capable辉 करता है तो ले रहा है कि अगर बरसात नहीं हुई या बहुत ज्यादा होगी तो फसल बरबाद भी हो सकते हैं तो और जो रिस्क लेने के अब आपको पता है कि भया लगा तो दिया अब लगाने के बदले में क्या होगा आपको खर्चा आएगा और लेबर लगाया और लेबर पर आपको खर्चा जो है आपका आपको देना पड़ा suburbs प्र टेना पड़ा इंटर्स्ट पे आपका दो पे जा रहा है है clear entrepreneur जो profit कमा रहा है मानलिजिये वह भी आपसे एक रुपय आपका profit ले रहा है तो इस चीज को बनाने में कितना खर्चा है अगर मैं किसी को बनाओंगा तो उसका cost में किस तेगी से देखुँगा मैं देखुगा कि मेरा जो है rent कितना जा रहा है एक है अगा है की अजय को अगा है है अजय मैं देखें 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 की तो यहां पर मैं अगर किसी का प्लक्षिन कर रहा है तो देखूंगा कि मेरा इस पर रेंट कितना लगा इस पर मेरा वेजिस कितना गया और इस पर मेरा जो है इंटरस्ट कितना गया यह सारी चीजे में जो देखूंगा तो बेसिकली क्या है लेवर के बदले में मुझे देना पड़ रहा ह क्या देना पड़ रहा है मुझे यहां पर इसको मुझे वेजिस देना पड़ रहा है मुझे लेंड के बदले क्या देना पड़ रहा है रेंट देना पड़ रहा है इंट्रेपनेयोर जो है जो बिजनस स्टार्ट करेगा उसको मुझे क्या देना पड़ेगा अधर बिजनस प 32,00 फेक्टर और अगर आप बात करता हूं वेजिस रेंट लॉस्ट काईच्छ स१ाया तो जो फेक्टर के उपर मिरा पूस्ट आया हो कुस्ट कितना क्या इस जिस और आप चोष्ट्ट। अगर आप दिखेंगे फेक्टर के उपर K ranit ग्रस क्याल आ क्या होता एक आप किसी चीज्गा प्लक्षिन करते हैं तो उसके फेक्टर को लाने में यॉप प्रफिड मिला करके है सब कुछ देदू करके है तो लेकिन यह सात रॉपए ही बाजार में यह प्राइस जाएगा बिखने के लिए बताओ सात रुपए में तो यह ओफर नहीं होगा ना क्यूं कि गवर्रेमेंट क्या करती है गवर्रेमेंट प्लेक्शन पे टेक्स भी लगाती है मेरी बात समझेगा सरकार अगर दो रुपए टेक्स लगा रही है और सरकार गोड्स एंज सर्विसि को हम बोलते हैं उन्डायरेक्ट टेक्स होता है एक ँटैयरेक्ट टेक्स मेरी बात समझ वहाइगा क्लीर है परफिले बात में हिरतिक्स और एक आक आपका होता है इंडायरेक्स टेक्स तिक है ग्रेंट टेक्स क्या होता है। आपका बच्छे जो से के मालोर मेरे इनकम पर टेक्स लगा। यह you direk Text is और लगता है उसके उसको उसका बढन्स पर आफ़ोड करना पड़ता है और पेश नहीं करेगा उन्ध टेक्षत करें सब्सक्ट के बंगिए इस सीनेनुपन से व पर खुरूचपनर नरो Toοι Всё से ऍया करते हैं इस लगा तो आपको असक पर रांस्ट कर दिया तो इसे इंडारेक्ट टेक्स होता है, जो कि लगता किसी और पर है और वो उसका बड़न ट्रांसफर कहीं और हो जाता है, ऐसे टेक्स को इंडारेक्ट टेक्स कहते हैं, और वो टेक्स जिस पे लगेगा उसी को अफोर्ड करना पड़ेगा, लाइक इंकम टेक्स, ऐसे टेक्स टेक्स कुम डिर्ट टेक्स कहते हैं तो जो गूर्मेंट ने इंडिर्ट टेक्स लगाया ठीक है जी और गुसरेंट ने निजेए दो रुपर लगाती है तो क्या अब ये बाजार में 7 रुपर का का उफर होगा बिल्कुल भी नहीं होगा वह एक रुपए कमा रहा है दो रुपा सरकार को कहां से टेक्स देगा यह प्लाफिट भी चला जाए जीरो इनकम और एक रुप अपने जेव से लागा सरकार को दे बजार में कभी भी इस पर आफर नहीं होगा तो क्या हो क्या होना चीए नीड है प्लस करो सर क्या इंडिरेक्ट टेक्स चलिए जी आपकी बात बिल्कुल भी डिनाई नहीं करेंगा प्लस कर दिया अब यह वाज़ार में नो रुपय का हो गया मेरी बात समझे या नहीं समझे लेकिन आप कोई चीज ऐसी होती है जो कि काफी नेसिसरी होती ह लिए लोग के लिए बहुत जरूरी होती है उनके जीवन के लिए जैसे माल लीजे गैस सिलिंडर बहुत जरूरी यह लोग के लिए खाना बनाने काम आता है गरीब लोग जो है वो भी उसका इस्तेमाल करते हैं तो जो गरीब लोग है वो जो गैस इस्तेमाल करते हैं अगर उसे टेक्स लगते लगे और महंगा हो जाए तो उनके लिए तो भया सस्टेन करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा तो ऐसे चीज जो कि गरीबों के लिए है जैसे कि कोई खाद बनाना यूरिया बनाना जो किसानों को महंगा पड़ेगा लागए तो किसान कैसे उसका अफोर् गरीबों की पहुत से दूर हो जाएगी फिर गरीब सर्वाइब कैसे करेंगे तो जैसे कि गैस सिलिंडर का मैंने को धारन दिया तो पहले क्या आता था कि बंद पहले हजार रुपए कि उसकी लागत आया करती थी तो पहले यह हुआ करता था कि उसमें से मालों हमें वो 500 र मिस्टर एको 500 को पढ़ता था चीजों की कीमतों को कम करने के लिए लोगों के लिए जो होती है गोवर्नमेंट क्या करती है उसके वपर टेक्स भी इंपों से करती है क्लियर से तो गॉपर सबसिढ़ी लगाती है सबसिढ़ी देती है यह जो 500 रुप हो सो एकसी रुप पंपनी हजार प्रें लेगी 600 मैनिस करेगी और 400 रुपय जो है बोग अफोड करा कस्टमर के व्यापपर इसी को हम क्या बोलते हैं इसी को हम सबसटी कहते हैं बेरी बात समझे या नई समझे क्लियर है जी बात समझे सबसेडी क्या होता है उसको हम हिंदी में क्या भोलेंगे मेरी बात समझे, clear है, तो मैं फिर से repeat कर देता हूँ, यह पहले आप देख लिए यहाँ तक कोई doubt है तो please ज़रूर पूछे क्लियर है, मैं बतायता हूँ सबसे डी क्या है, देखिए, एक सिलिंडर है, और यह सिलिंडर क्या है इसका, एक हजार रुपे प्राइज है, गौवर्मेंट ने पे कर दिया, कंज्यूमर की ब्यापपर, कितना, 600 रुपे, जब फिर मान लीजे चलिए, 400 रुपे गौवर्मेंट ने पे कर दिया, इस पे, जो कंज्यूमर पे करेगा, वो तब 600 रुपे करेगा, तो जो गौवर्मेंट जो पे कर रही है, कंज्यूमर की ब्यापपर, इसी को हम क्या बोलते हैं, सब्सिडी बोलते हैं, और इसको हिंदी में कहते हम, अनुदान, मेरी बात समझे, सब्सिडी क्या होता, अनुदान क्या होता है, अब देखेंगे यहां पर आप, कि यहां पर आपके पास में इंडिरेक टेक्स दो रुपए, लेकिन सरकार को लगा कि यहां ज्यादा महंगी हो कई है, लोग अफोर्ड नहीं कर पाएंगे नेसेसरी चीज़ है, तो गौवर्मेंट यहां पर क्या करेगी, गौवर्मेंट यहां पर एक काम करेगी, कि बोले प्रपेका पड़ेगा, अब मार्केट में इस पर ओफर हो जाएगा, मेरे बास समझे या नहीं समझे, तो यह जो मार्केट में आप ओफर हो जाएगा, इसको बोलते है मार्केट प्राइस, मेरे पहले बास समझेए, सामने पहले देखिए, डाउट हो तो फिर मुस्से पू झाल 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 हाँ जी तो अब आप मुझसे एक बात कहेंगे ये बास में आपको आई चलिए अब आप मुझसे एक बात कहेंगे सर एक बात बताईए जब सरकार ने एक रुपे की सबसीडी देनी ही थी तो दो रुपे का टेक्स क्यों लगाया अब सरकार उस पर दो रुपे का टेक्स लगा रही है सरकार उससे पैसे ले रही है फिर सरकार उसको सबसीडी दे रही है था. मेरा कहने का मतलब if क्या है आप क्या चाह रहे हैं? आप यह चाह रहे हैं कि जो subsidy जो दी गई आपको पताई है जो subsidies दी गई है वो कितने की दी गई है एक रुपए का चारे के सार indirect tax में subsidy minus कर लो ना तो सीधा का सीधा जो आपका एक रुपए बचे का यही आप टेक्स लगाऊ तो बच्चे इस tax को हम क्या वो आपको जो indirect tax अपना इतना लगाऊ आप ये कह रहे हैं मुझसे क्या आपके मन में ऐसी बात है या नहीं है कि सब दो रुपा आप indirect tax लगा रहे हो फिर एक रुपा सबसीडिय भी दे रहे हो तो आप indirect tax अपना एक रुपा ही लगाऊ ना ये बा अभी आपको पता लगा या नहीं पता लगा सवंज में आया या नहीं आया हां या ना बोलो देखो हर ची समझा दूँगा मैं आपको क्लियर है जैसे भागिश्वर दाम वाले सबको हर को समझा रहे हैं आज के टाइम पर तो वैसे वैसे तो खैर वो तो बहुत अलग नेट इंडिरेक्ट टेक्स और यह हमारे पास में क्या होगा यह इंडिरेक्ट टेक्स मैनेस पर यहाँ पर हमारे पास में इंडिरेक्ट टेक्स मैनेस तो आपको पता लगा क्या कि आप मुझसे एक बात कह रहे हैं कि सर जो फेक्टर कोस्ट में आप एक काम कर रहे हो कि आप इंडिरेक्ट टेक्स फेक्टर को जो भी आयता है इंडिरेक्ट टेक्स आप एड़ कर रहे हो फिर आप माइनेस क्या कर रहे हो माइनेस फिर सबसीडीज भी कर रहे हो यह सब ताम ज बढ़ी बात समझे या नहीं समझे या या नहीं आई यह बताए यह बात आपको समझ में आई कि अगर अगर आप फेक्टर कोस्ट में डाल देंगे तो डेरेट अब कहां पहुंच जाएंगे Factor FC کا क्या मतलब है FC का मतलब बचे Factor Coast है मैंने भी बताये ना आपको Factor Coast कहां पे यह रहoh Factor Coast इसको हम क्या बोलते है इसको हम FC बोलते है ठीक है जी इसको हम क्या बोलेंगे इसको हम बोलेंगे Market Price ठीक है ना कारक लागत और बाजार ख्यमत ठीक है जी बात समझें यह आपका क्या हुआ है बाजार खीमत और आपके पास में यह क्या होता है इसको हम क्या बोलते हैं कारक लागत फेक्टर कोस्ट होता है यह क्लियर है जी बताइए जरा कोई डाउट किसी बच्चे को कि डाउटे जरूर पूछे तो अब आपको यहां पर एक बात संज में आगए क्या उसको जरा कंद्वीड करते हैं कि कि आपका मार्किट जब फेक्टर कोस्ट में एड़ करते हो तो जाकर मार्केट प्राइज आपका बनता है तो इसका मतलब क्या है कि कि तुरौत में जब फ FC, FC में NIT नहीं होता है, FC के अंदर इक्लूर नहीं होता है, formula बनाने में काम आएंगी है knowledge, ठीक है, बात सुन में आई हैं आपको, और बात करते हैं, market price की, market price मतलब के MP में NIT इंक्लूड करने हैं, तो इसमें NIT होता है, included होता है, NIT, NIT इंक्लूड होता है, मेरे बात समझे, clear है, अब कुछ बाते करते हैं, मैं मेरे बात समझेगा जड़ा, मैं सबसे पहले बात करता हूँ, domestic की, thought में बता रहा हूँ मैं आपको, मैं पहले बात करूँगा किसकी, NFIA की बात करूँगा, बात समझे, हर एक चीज का अपनी जगे पर इस्तेमाले कुलम लाकर की तीन ही चीजे हैं, ठीक है जी, तीन ही चीजे हैं, मैं पहले बात किसा कर रहा हूँ, मैं पहले बात करूँगा, NFIA की मैं बात करता हूँ, तो इसमें चीजे हैं कि क्या, दो यह आपका जो है ना, दो बाते हैं, यहाँ पर एक बात आएगी, डोमेस्टिक, डोमेस्टिक में शामिल, डोमेस्टिक में यह आपका इंक्लूड नहीं होता है, और दोमेस्टिक में इड करते हैं गऑंध को यादashing करना परता है, यह उन्दर करना परता हैं, ने किती हैं कीम्ला, आफ ने तो और ने चीजे, चीलगा ने यह उत्वी होता है, पहले बात समझ गीम्हा है? है एक लिए रजे समझे इस बात को समझ लिजीगा दूसरी मैं बात कर रहा हूं किसकी के दूसरी बात कर रहा हो यहाँ पर डैक की एक ही पेच पर बात समझ लिजी तो ज़ाद़ बेतर है अधान आफ ने तो डैप में यहीं बताव्याइं कि ग्रॉस में कि नेट में कि एंक्लूड नहीं होता है मैं नेट में नहीं होता है ने आप रॉस कम आप में से मानिस करकेश़चे है और क्या होता यह ग्रॉस में इंक्लूड होता है ठीक है जी क्लियर है और बात करते हैं एनाइटी की बस इस बात का आप ध्यानक लेंगे ना बस मान लिजिए कि आपको चप्टर आपके हाथ में आ गया एक होता है है फैक्टर कोस्ट में कि इंक्लूड नहीं होता है मैंने एक-इक बाते बताईएं आपको और एक है मार्केट प्राइस में कि इंक्लूड होता है मेरी बात समझें नहीं समझें इप यह बात द्यान रखेगा आ बस लिजिए पहले मैंने आपको हर एक टॉपिक को अच्छे से डिटेलिंग की है उसको अच्छे से मैंने समझाया है और इस चीज को आप ध्यान रखें इस चीज को आप थोड़ समझें और हम आप गठी है और पन् pill कि उस्टे से खिए समझे सार नच्छे से रखें और नच्छे और दन भई कोई डाउट तो मैं आज की क्लास में सबसे पहले आपसे यही बात करूंगा कि बच्चे आप पहले इन बातों को अच्छे से देखेगा इन बातों को अच्छे समझेगा next क्लास हमारी होगी formula बनाने के उपर जहां पर मैं आपको बताऊंगा कि GDP से हम NNP पे कैसे जाते हैं NNP से हम GNP कैसे बनाते हैं एट फेक्टर कोस्ट कैसे बनाते हैं market price कैसे बनाते हैं इसको रीड कैसे करते हैं फर्स्ट लेटर किस इसको रिपर्जेंट करता है डिटेलिंग में बताऊंगा और अगली कख्षा में आप जो है महारत हासिल कर लेंगे फॉर्मला बनाने में और उसके नेक्स फिर हमारे इंकम मेथड नुमेरिकल के फॉर्मिट दैन उसके बाद नुमेरिकल स्टार्ट हो जाएगा अगली कख्षा में मेरी बात समझे या नहीं समझे अग्या जाता है और इन सब चीजों के भी ना वह बाते हैं आपकी बनेंगी नहीं तो वह सारी चीज़ें आपको सब्सक्राइब और पु applied अलीग करेंगे अभी समय है अभी नुमेरिकल स्टार्ट नहीं गया नुमेरिकल भी नाना करते हु找 dużo नुमेरिकल गरें तो घरम नो एक बीनियमीम करना है हमें तीन मैंठट पर तीन नुमेरिकल करना है तो अभी है टाइम इसको अच्छे सा आप सीख रहे हैं समझ रहे हैं यह एक अच्छी बात है ठीक जी मिलते हैं फिर हम नेस्ट क्लास में आपका जो टाइम है जो आपका स्टूल है उसी के कोडिंग जो है ठीक जी थैंक्यू ज करें जीओ कोड़ पाइमि मुझण से रहे हैं चा सस बात हैं